हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम लेके आए हैं Pharmaceutical Organic Chemistry सेकंड का Question Paper और ये हमारे इसी साल 2021 के कैरी ओवर वाले एग्जाम का Question Paper है, तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आज हम इसको समझने वाले हैं और इससे पहले हम जो है तीन Question Paper अपने ऑलरेडी अंडरस्टैंड कर चुके हैं, सॉल्यूशन देख चुके हैं, तो उनकी जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां पर जाके आप उसको जरूर विजिट करना जो भी उसके सॉल्यूशन है। और अगर आपको नोट्स चाहिए हो फ्रेंड्स तो हमारी वेबसाइट है W W W dot Carewell pharma dot in, वहां पर आप जाके विजिट करेंगे आपको जो हमारी वेबसाइट पर सारे नोट्स मिल जाएंगे, सारा कुछ आपको फ्री में अवेलेबल है। तो चलिए यहाँ पे जो हमारा Question Paper है वो हमारे पीसीआई के अकॉर्डिंग है, तो अगर आपकी कॉलेज या यूनिवर्सिटी पीसीआई को फॉलो करती है तब आपके लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा हुआ है, एज अ बोनस पॉइंट काम करेगा, क्योंकि ये इसी साल का Question Paper है तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है एक एक क्वेश्चन इसके लिए। अब ये Question Paper थोड़ा सा फ्रेंड यहाँ पे मेरे पास ब्लर है, मतलब ज़्यादा क्लियर नहीं है, लेकिन क्वेश्चन पढ़ने में मुझे आ रहे हैं। अगर आपको प्रॉब्लम हो तो मैं मतलब आपको इसमें दे दूंगा, इसकी इमेज दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप इस Question Paper को डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी सॉल्यूशन मैं अभी यहाँ करता हूँ, तो चलिए video को स्टार्ट कर लेते हैं। तो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है आकाश और आप देख रहे हैं Carewell Pharma और हम प्रोवाइड करते हैं आपको बी फार्मेसी के सभी free video lectures with hand written notes. अब आपको यहाँ पे पीपीटी शो हो रही होगी, तो इसमें हमने लिख रखा है Pharmaceutical Organic Chemistry सेकंड। हमारा जो Question Paper है ये हमारे 2021 का है, कोड हमारा है वीपी तीन सौ तीन थ्री जीरो वन टी और हमारे ये अकॉर्डिंग टू पीसीआई है, तो आप समझ सकते हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि पीसीआई को मोस्टली आजकल सभी फॉलो करती हैं यूनिवर्सिटीज। अब हमारा ये SECTION A है, यहाँ पे हमारे टू मार्क्स के टेन क्वेश्चन दिए हैं, एक एक करके इनका सॉल्यूशन हम यहाँ देख लेते हैं। तो अब आपसे बस यही रिक्वेस्ट है कि आप अपनी कॉपी पेन लेके बैठिए, साथ के साथ इसको जो है नोट डाउन करते जाइए, जो भी आपका हो डाउट हो उसको आप अभी लिख लीजिए और कमेंट करके हमको पूछ लेना। इस video के बाद आप कमेंट करके हमको पूछ सकते हैं अगर कोई भी आपको डाउट फिर भी रहता है तो। बाकी जो लोग रेगुलर स्टडी कर रहे हैं Carewell Pharma से, उनको पता होगा कि हमने जो अपना सिलेबस कंप्लीटली करा चुके हैं, तो जो भी आपके क्वेश्चन है उसकी playlist की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। बाकी Important question बनाए तो मोस्टली क्वेश्चन जो उसमें से बहुत सारे क्वेश्चन मिल रहे हैं, तो वो भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उसको भी आप जो है चेकआउट कर सकते हैं। अब हमारा पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, write the example of Huckel's rule. तो huckel's rule का एग्जाम्पल मतलब हमको यहाँ एग्जाम्पल देने हैं, तो मैंने यहाँ समझाने के लिए इतना कुछ लिख रखा है जिससे आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, वरना आप सिंपल क्या कर सकते हैं, यहाँ पे जो आपको एग्जाम्पल दिख रहे होंगे आप सिर्फ इन एग्जाम्पल को जो है वहां पे लिख के आ सकते हैं, चाहो तो आप डायग्राम भी बना सकते हो। दो मार्क्स के अकॉर्डिंग है तो हमको जो है ज्यादा कुछ डिटेल्स में नहीं देने की जरूरत होती है। तो huckel's rule हमारा क्या होता है, सिंपल कोई भी मतलब वो रूल है जो हमारे किसी भी कंपाउंड की पता लगाता है कि यह एरोमेटिक है कि नहीं है। अब इसका रूल हमारा क्या था कि four N plus two is equal to pi electron, हमको ये आइडेंटिटी है जो हमारी ये इक्वेशन है इसमें वो चीज फिट बैठनी चाहिए, और यहाँ पे हमारी जो एन की वैल्यू है वो हमारी हमेशा पॉजिटिव इंटीजर आनी चाहिए, यानी कि जीरो वन टू। तो आपको यहाँ नोट डाउन हो रहा होगा, इसको आप चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं या आप स्क्रीनशॉट खींच सकते हैं। तो ये हमारा इस तरह क्वेश्चन है। अब हमारा दूसरा एग्जाम्पल देख लेते हैं। एग्जाम्पल हमारे क्या बेंजीन है, पायरोल हो गया, फ्यूरन हो गया, थायोफिन हो गया, साइक्लोप्रोपेनॉल और भी बहुत ज्यादा मतलब इसके बहुत सारे एग्जाम्पल हैं हमारे।
दूसरा हमारा क्वेश्चन है state the uses and structure of chloramine. तो क्लोरामाइन का यहाँ पे स्ट्रक्चर आपको दिख रहा होगा एन एच टू सी एल, ये हमारा स्ट्रक्चर है। इसके यूजेस क्या है कि ये हमारा एज अ डिसइंफेक्टेंट काम करता है, फिर ये हमारा क्या करता है, ड्रिंकिंग वाटर को ट्रीट करने के काम आता है। तो ये हमारे दो इसके यूजेस, यहाँ पे आप इसको नोट डाउन कर लीजिए, दो मार्क्स में बहुत हो जाता है अगर आपको स्ट्रक्चर बनाने को आता है तो। तीसरा क्वेश्चन है हमारा write any two test for phenol. Phenol के कोई दो टेस्ट हमको लिखनी है, तो एक हम ले लेते हैं लिटमस टेस्ट। अब टेस्ट यहाँ पे बात आ रही है तो टेस्ट में एक्चुअली हमें बताना क्या है, तो हमको सिंपल बताना है कि कोई कंपाउंड है वो एक्चुअली phenol है कि नहीं है, मतलब phenol की आइडेंटिटी पता करनी है और वो एसिडिक है कि नहीं है इस चीज को। तो पहला हमारा लिटमस टेस्ट है, तो अगर हम phenol का यूज करते हैं उस लिटमस टेस्ट पे, लिटमस पेपर पे, तो लिटमस पेपर जो हमारा ब्लू कलर का होता है वो हमारा रेड में कन्वर्ट हो जाएगा और यह शो करता है कि जो हमारा phenol है वो क्या होगा, एसिडिक होगा नेचर में। फिर हमारा दूसरा यहाँ पे आप कोई से भी दो ले सकते हैं, हमने इसके ऊपर जो है सेपरेट video बना रखी है, तो वो सारे की सारी video की लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। बस आपको उससे पहले करना क्या है कि इस video को आपको वॉच later में सेव करना है या किसी में भी आप playlist में सेव कर सकते हो, क्योंकि और भी बहुत सारे क्वेश्चन है जिसका आपको सॉल्यूशन देखना है, तो वो सभी जो है इस video के डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। आप जाइए बारी बारी से एक एक क्वेश्चन का आप EXPLANATION देखिए, फिर इस पे आइए वापस और फिर आप उनका EXPLANATION देख सकते हैं अच्छे से। तो सारा कुछ जो है इस video के नीचे आपको प्रोवाइड हम कर देंगे, जो हमको लगेगा कि इसका सॉल्यूशन आपको देखना चाहिए। फिर हमारा दूसरा टेस्ट है ब्रोमीन वाटर टेस्ट। तो इसमें सिंपल क्या करते हैं, हम एक्वस सॉल्यूशन लेते हैं phenol का और उसकी रिएक्शन कराते हैं ब्रोमीन वाटर के साथ में, तो हमारी एक येलोइश व्हाइट प्रेसिपिटेट फॉर्म होती है और ये दर्शाती है कि ये हमारा क्या है, phenol है। अब हमारा फोर्थ क्वेश्चन है write the effect of inductive effect on basicity of amines. मतलब हमारा जो चैप्टर था एरोमेटिक अमीन्स वाला यूनिट सेकंड का जो हमारा सेकंड पार्ट था उसमें हमने basicity पढ़ी थी अमीन्स की। तो यहाँ पे हमको सिंपल इतना बताना है कि उस basicity अमीन्स की जो हमने पढ़ी उसमें inductive effect का क्या रोल है, मतलब हम inductive effect के द्वारा कैसे बताएं कि हमारी basicity इंक्रीज हो रही है कि डिक्रीज हो रही है। तो सिंपल सी बात है कि हम उसको पहले से एक्सप्लेन कर चुके हैं, वो आप जाके देख सकते हैं। उसमें बस कंफ्यूजन एक ये रहेगा कि इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप जो है उसको हम यहाँ पे दर्शाते हैं पॉजिटिव inductive इफेक्ट। ये चीज अगर आप सीख लेंगे तो आपको कहीं भी कंफ्यूजन नहीं होगी। और जो नेगेटिव inductive इफेक्ट है वो हमारे होते हैं इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप, यानी कि इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप हमारे हो जाते हैं पॉजिटिव inductive इफेक्ट वाले और इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप हमारे हो जाते हैं नेगेटिव inductive इफेक्ट वाले। अब इनका काम इतना होता है कि जो हमारा पॉजिटिव inductive इफेक्ट है वो हमारी अमीन्स की basicity को इंक्रीज कर देता है और जो हमारा नेगेटिव inductive इफेक्ट है वो हमारी अमीन्स की basicity को क्या करता है, डिक्रीज करता है। एग्जाम्पल यहाँ पे आपको दिख ही रहे होंगे कि यह C H three C two H five, ये हमारे एल्काइल जो ग्रुप होते हैं वो हमारे पॉजिटिव आई वाले शो करते हैं और जो नेगेटिव आई वाले होते हैं वो हमारे करते हैं जैसे क्लोरीन, ब्रोमीन, जो मतलब मोस्टली फंक्शनल ग्रुप होते हैं इसमें एल्काइल ग्रुप को छोड़ के। तो यहां से आप इसको इजीली नोट डाउन कर सकते हैं।
अब हमारा पांचवा क्वेश्चन आता है state the definition of iodine value. तो फ्रेंड्स इस video के एंड में हम आपको ये भी बताएंगे कि किस तरह से आप नोट्स को इजीली तरीके से download कर सकते हैं। तो video को जो है पूरा देखते रहिए और बने रहिए हम लोगों के साथ। अब हमारा क्वेश्चन है iodine value क्या होती है। तो यहाँ पे हमने पढ़ा था फैट्स एंड ऑयल वाला चैप्टर, तो वहां पे हमने ये देखा था कि कुछ ऐसे होते हैं फैट्स, उसमें क्या होता है डबल बॉन्ड आते हैं और डबल बॉन्ड को हम जो अनसेचुरेशन नाम से जानते हैं। तो इसमें सब इतना है कि जितनी ज्यादा हमारी iodine value होगी कोई कंपाउंड में डबल बॉन्ड उतने ही ज्यादा होंगे। तो इस चीज से हमको ये पता लग रहा है कि जो iodine value होती है वो हमारी मेजर करती है किसी भी फैट या ऑयल के डबल बॉन्ड को, यानी कि उसकी अनसेचुरेशन को मेजर करती है। तो सिंपल सी definition आप यहाँ लिख सकते हैं कि the iodine value is a measure of the amount of double bond और इसका इनफ फैट। सिंपल फ्रेंड्स है, यहाँ पे नोट डाउन कर सकते हैं। हमारा छठा क्वेश्चन है state the product when naphthalene is treated with KMnO4, यानी कि हमको यहाँ वो बताना है रिएक्शन की, जब naphthalene की हम रिएक्शन कराएंगे एसिडिक KMnO4 के साथ। अब यहाँ पे एसिडिक और एल्कलाइन दो तरह के KMnO4 होते हैं, तो हम यहाँ पे कोई सा भी नोट डाउन कर सकते हैं। तो हमने यहाँ ऑक्सीडेशन के लिए सिंपल हमने एसिडिक वाला ले लिया, तो यहाँ पे हमारा प्रोडक्ट जो फॉर्म होता है वो हमारा यहाँ पे फॉर्म होता है डाई कार्बोक्सिलिक एसिड। यहाँ पे आप देख सकते हैं, मतलब एक तरह से डाई कार्बोक्सिलिक एसिड हमारे यहाँ फॉर्म हो जाता है। अब यहाँ पे एक ये देख सकते हैं, एक हमारा ये वाला हो गया, ये हो गया और एक हमारा हो गया ये। तो इस तरह से ये हमारा फॉर्म होते हैं। तो अब हमारा ये छठा क्वेश्चन आप यहाँ लिखते हैं। अब हमारा सेवन क्वेश्चन आता है write the structure of triphenyl methane. तो यहाँ पे आपको दो मार्क्स में है, लेकिन आप सिंपल एक स्ट्रक्चर बना देंगे, यही आपके लिए बहुत होगा। आप चाहे तो इसका फॉर्मूला भी लिख सकते हैं, सिंपल हमारा फ्रेंड्स है, तो यहाँ नोट डाउन ये कर सकते हैं। अब हमारा आठवां क्वेश्चन है write the structure and uses of DDT and saccharine. तो यहाँ पे हमको जो है स्ट्रक्चर और यूजेस बताने थे, तो शायद स्ट्रक्चर रह गए, मैं इसको जो है आप लोगों को अभी शो कर दूंगा इस video के दौरान, ठीक है फ्रेंड। अब हमारा यहाँ पे आता है नाइनवा क्वेश्चन, यूजेस आप यहाँ देख लीजिए कि it is used in pesticide control, in some places it is used for the control of mosquito, यानी कि पेस्टिसाइड कंट्रोल की तरह हम DDT को यूज करते हैं और saccharine को हम यूज करते हैं आर्टिफिशियल स्वीटनर की तरह। मतलब आपको ये पता है कि 300 से 400 गुना ज्यादा ये मीठी होती है हमारी सुक्रोज से और 600 गुना ज्यादा होती है हमारी ये चीनी से मीठी। मतलब ये समझिए कि एक किलो saccharine हमारी 600 किलो चीनी के बराबर हो गई, तो बहुत ज्यादा मीठी है, इसलिए इसको आर्टिफिशियल आर्टिफिशियल स्वीटनर की तरह यूज करते हैं। तो इतना सिंपल सा इसका यूज है। डायग्राम मैं अभी शो कर दूंगा, आप उसको जो है video को पॉज करके उसको स्क्रीनशॉट ले लेना या आप बना लेना नोट कॉपी में। फिर हमारा नाइन क्वेश्चन है predict the effect of substituent on acidity of aromatic acid. तो एरोमेटिक एसिड पे क्या इफेक्ट पड़ता है, तो हमारे दो तरह के ग्रुप है यहाँ पे, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, ये हमारी क्या करते हैं एसिडिटी को डिक्रीज कर देते हैं, और दूसरा हमारा है इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग ग्रुप, ये हमारी एसिडिटी को क्या करते हैं इंक्रीज कर देते हैं। इनका भी EXPLANATION हमने कर रखा है, तो वो हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे video, आप वहां से जाके इसको देख सकते हैं। एग्जाम्पल हमारा पहले का हो गया C H three C two H five, दूसरे का हमारे एग्जाम्पल हो गए आयोडीन हो गया, ब्रोमीन हो गया, आयोडीन, ब्रोमीन, क्लोरीन।
अब हमारा दसवां क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन आज दो मार्क्स का है कि write the structure and uses of resorcinol and naphthalene. तो यहाँ पे आपको ये स्ट्रक्चर शो हो रहा होगा, ये जूम थोड़ा कर देता हूँ, स्ट्रक्चर शो हो रहा होगा। इसके बाद इसका जो यूजेस है वो आप लिख सकते हैं कि जो हमारे रिसोर्सिनॉल है ये रेसिन्स की मैन्युफैक्चरिंग में यूज़ करते हैं। फिर ये हमारे टॉपिकली ट्रीट मतलब स्किन के ऊपर जो लगाते हैं उसमें भी ट्रीटमेंट में हेल्प करता है, यानी कि स्किन डिसऑर्डर में जैसे हमारे हो गए एक्ने हो गए, मुहासे वगैरह, ये चीज़ें में काम आता है। फिर हमारा इधर नेप्थल हो गया, तो इसका डायग्राम आपको यहाँ दिख रहा होगा स्ट्रक्चर, और इसको हम यूज़ करते हैं इंसेक्टिसाइड्स यूज़ करते हैं और डाइज वगैरह में भी हेल्प होती है इसको बनाने में। सिंपल सा इतना है। बाकी परफ्यूमरी यानी कि परफ्यूम वगैरह बनते हैं उसमें भी ये बहुत काम आता है। तो इस तरह ये हमारे हो गए। अब बात की जाए हमारा सेक्शन भी यहाँ पे आता है, तो ये हमारे तीन क्वेश्चन है। अब जो है आप यहाँ पे सिंपल इसको नोट डाउन कर सकते हैं, मैं बोल रहा हूँ या आपको डिस्क्रिप्शन में जो मेन है वो आपको मिल ही जाएगा। तो हमारा क्वेश्चन है पहला, what are polynuclear hydrocarbon. फिर हमारा आता है explain the method of preparation and chemical reaction of anthracene. तो ये हमारा unit fourth physique organic chemistry second का यूनिट फोर्थ हमारा है, उसका ये क्वेश्चन है कि पॉलीन्यूक्लियर हाइड्रोकार्बन को डिफाइन कीजिए। फिर हमारा बताना है एंथ्रासीन की प्रिपरेशन, मेथड ऑफ प्रिपरेशन यानी कि सिंथेसिस और हमारी केमिकल रिएक्शन। तो ये सारे के जो आपको नोट्स हैं वो हमारे मिल जाएंगे वेबसाइट पर, जो इसका EXPLANATION है वो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी वीडियो की, वहां जाके आप इसको देख सकते हैं। दूसरा हमारा क्वेश्चन है what is phenol, यानी कि phenol क्या होते हैं, सिंपल सा है क्वेश्चन। फिर explain the chemical reaction of phenol with mechanism. अब हमको यहाँ पे केमिकल रिएक्शन बतानी phenol की और साथ में उसकी मैकेनिज्म भी बतानी है। तो ये भी आपको नोट्स मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन वहां पे हमारी वेबसाइट पे, और डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो मिल जाएगी। और मैकेनिज्म अगर नहीं मिलती तो मैकेनिज्म हमारी सिंपल इतनी होती है फ्रेंड कि कोई भी हमारी रिएक्शन है तो उसके जो हमारे स्टेप है, मतलब जैसे आप ये समझिए phenol हमारा फॉर्म हो रहा है तो A plus B is equal to C, ये हमारा कोई प्रोडक्ट फॉर्म हुआ, तो ए बी के साथ मिलके क्या रिएक्शन कर रहा है, फिर बी बीच में कोई इंटरमीडिएट है उसके साथ मिलके क्या रिएक्शन कर रहा है, फिर हमारा फाइनल प्रोडक्ट बना वो कैसे बना, इन चीजों को लिख दें अगर हम लैंग्वेज में तो ये हमारी हो जाती है मैकेनिज्म। तीसरा हमारा क्वेश्चन है what are aromatic compound, यानी कि एरोमेटिक कंपाउंड्स क्या होते हैं, ये हमारा फिर पूछा है, ये हमारा समझिए यूनिट फर्स्ट का है। फिर हमारा क्वेश्चन है explain the reaction and mechanism of electrophilic substitution reaction in benzene. तो ये हमारा जो है परफेक्ट पूरा बड़ा का बड़ा नोट्स जो है वो आपको हमारे वेबसाइट पे मिल जाएंगे। बाकी वीडियो इसकी जो है डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आपको शॉर्ट में सब अच्छे से समझ आ जाएगा कि इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन क्या होती है बेंजीन की। अब हमारा आता है सेक्शन सी, तो यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे ये हमारे सेवन क्वेश्चन है, इसमें से आपको जो है फाइव करने होते हैं और आपके एक की कीमत जो सेवन मार्क्स है आपके हो जाते हैं थर्टी फाइव मार्क्स। तो इसकी भी जो एक एक वीडियो की मैं लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से इनको जो है देख सकते हैं अच्छी तरीके से। बाकी नोट्स हमारे वेबसाइट पे मिल जाएंगे आपको। अब देख लेते हैं कि नोट्स को हम कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। इजी तरीका बहुत ज़्यादा, तो आप जैसे ही गूगल पे सर्च करते हैं Carewell pharma, आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा, या आप डायरेक्टली वेबसाइट पे जा सकते हैं। वेबसाइट आपको नीचे भी मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, और या आप टाइप करके भी जा सकते हैं कि Carewell pharma डॉट इन, इस तरह का इंटरफेस आएगा। इसके बाद आप जैसे ही जाएंगे यहाँ पे तो b pharmacy notes वाले फोल्डर में जाएंगे, इस तरह नोट्स मिलेंगे। फिर यहाँ पे थर्ड सेमेस्टर को आप देखेंगे 3rd semester में organic chemistry सेकंड लिखा है, इस पर आप क्लिक करेंगे, आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तीसरे नंबर पर जो दिख रहा है, यहाँ से आप जो भी आपके नोट्स होंगे उसको जो भी यूनिट के आपको चाहिए होंगे उसको आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं इजी तरीके से। तो इसी तरह हमारे नोट्स थे, बाकी जो भी लिंक्स थी वो आपको सारी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। तो I hope आप लोग को सारा कुछ समझ आ गया होगा, आपकी हेल्प हुई होगी। तो वीडियो को अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। मिलते हैं हम आपसे ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए friend thank you, take care and all the best for your exam. और टेलीग्राम को भी ज्वाइन कीजिए हमारे सभी अपडेट्स के लिए।